तो दोस्तों, आज है 8 नवंबर 2020 और 8 नवंबर 2020 से जितने भी haryana current affair के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही उनके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। और लास्ट में आपके लिए एक haryana gk का क्वेश्चन है, देखें, देखते हैं आपकी तैयारी किस लेवल पर पहुंच चुकी है। चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। हाल ही में हरियाणा सरकार ने राइट टू रिकॉल प्रस्ताव पारित किया है, यह किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सरपंच से। यह सरपंच से संबंधित है। और अब जान लेते हैं राइट टू रिकॉल प्रस्ताव है क्या। मान लो आप एक गांव के सरपंच हैं और आप गांव के सरपंच होकर भी गांव के हित के लिए कार्य या गांव के विकास के लिए कार्य नहीं कर रहे, बल्कि अपने लाभ या खुद के स्वार्थ के लिए कार्य कर रहे हैं, तो गांव के लोग आपके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित कर सकते हैं। अविश्वास प्रस्ताव पारित कर सकते हैं। और इसमें इसके लिए गांव के लोगों को जितने भी वोटर या मतदान, मतदान, मतदाता है उनको 33% लोगों की सहमति होनी चाहिए और वे तब एक लिखित में प्रस्ताव भेजेंगे ब्लॉक स्तर पर पंचायत अधिकारी को, और वहाँ से एक पंचायत अधिकारी की टीम आएगी और गांव में लगभग 2 घंटे लग बैठक चलेगी। और इसके बाद गांव के जितने बाकी बचे 67% वोटरों का, वोटरों या मतदाताओं का गुप्त, गुप्त, गुप्त मतदान होगा, किसी को पता नहीं चलेगा, गुप्त मतदान होगा। अगर इनकी भी सहमति बनी तो आपको सरपंच पद से, सरपंच पद से हटा दिया जाएगा। इसे ही कहते हैं राइट टू रिकॉल प्रस्ताव। और यह हरियाणा सरकार ने बहुत ही अच्छा कार्य किया, किया है, क्योंकि इससे लागू होने से गांव के विकास होगा और गांव की तरक्की होगी। और यह सभी इन सब पर भी लागू हो सकता है, लेकिन फिलहाल यह सरपंच से संबंधित है। दोस्तों, मैं आपसे भी कहता हूँ, अपने लिए एक ऐसा टारगेट फिक्स करो कि आपका फ्यूचर भी आपको खुद नमस्ते या thank you बोले आगे जाके। और दोस्तों, अब जान लेते हैं कुछ पंचायती राज के बारे में हरियाणा के। हरियाणा में, हरियाणा में आज़ादी के बाद हरियाणा में 1966 के बाद हरियाणा में अपना कोई पंचायती राज नहीं था, बल्कि पंजाब पं-, ग्राम पंचायत 1952 और पंजाब समिति एक्ट 1961 ही लागू था। लेकिन उन्नीस बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को इन दोनों एक्ट को मिलाकर हरियाणा पंचायत अधिनियम 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे लागू किया गया। और हरियाणा में पहला चुनाव दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था हरियाणा पंचायत राज अधिनियम के तहत। पहले हरियाणा में कोई अपना पंचायती राज नहीं था, उन्नीस सौ चौरानवे में के बाद ही हरियाणा में अपना पंचायती राज अधिनियम आया है।
और हरियाणा पंचायती राज संशोधन विधेयक 2015 में लागू हुआ और उसके बाद हरियाणा में शिक्षा लागू की गई कि सरपंच के लिए दसवीं पास योग्यता है और अन्य अधिकारी के लिए आठवीं, ऐसी योग्यताएं लागू की गई। और यह लोग योग्यताएं सबसे पहले शिक्षा लागू की राजस्थान में और हरियाणा दूसरा राज्य था जिसने सरपंच या पंचायत राज में शिक्षा लागू की गई थी। और ई पंचायत संवाद सेवा 22 अप्रैल 2015 को शुरू की गई। ये कुछ पंचायती हरियाणा पंचायती राज से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो उसके तो आप इन्हें लिख लेना कहीं, क्योंकि आपके बहुत ही काम आने वाले हैं आगे क्वेश्चन में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Haryana right right to recall प्रस्ताव पारित करने वाला कौन सा राज्य बन गया है? तो इसका राइट आंसर है option A, Haryana right to recall प्रस्ताव पारित करने वाला पहला राज्य बन गया है, देश का पहला राज्य है। और यह अविश्वास प्रस्ताव सरपंच से सरपंच के एक साल बाद, यानी सरपंच बन चुका है और उसके एक साल बाद, बनने के एक साल बाद ही लागू कर सकते हैं। ये नहीं कि सरपंच आज बना और कल ही हम अविश्वास प्रस्ताव पारित कर दें। उसके एक साल पूरे होने के बाद हम यह अविश्वास प्रस्ताव या राइट टू रिकॉल प्रस्ताव उठा सकते हैं, लिख सकते हैं। और यह साल में सिर्फ एक बार ही निकाला जा सकता है, लिख, लिखित दिया जा सकता है ऊपर, यानी कि इसे हमें हम साल में एक बार ही ला सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ में बेल आइकन का बटन दबा देना ताकि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके और आप, आप और आपकी तैयारी अच्छी तरह से चलती चलती रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हैपट द्वारा जिला करनाल में कहाँ पर हल्दी संयंत्र स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, तरावंडी में। हैपट द्वारा जिला करनाल के तरावंडी में हल्दी संयंत्र स्थापित किया गया है। और अब जान लेते हैं हैपट क्या होता है। तो हैपट की फुल फॉर्म है Haryana state cooperative supply and marketing federation limited, और इसे हिंदी में कहते हैं हरियाणा राज्य सहकारी आपूर्ति एवं विपणन संघ लिमिटेड। और इसकी स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ सॉरी। और इसके वर्तमान में चेयर है सुभाष चंद्र कत्याल। दोस्तों अब कुछ तरावंडी का इतिहास जान लेते हैं। तरावंडी को ही तरे, तराइन कहते हैं और यहाँ पर दो प्रसिद्ध युद्ध हुए थे। तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ा गया था। इसमें पृथ्वीराज चौहान की जीत हो गई थी। लेकिन तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हुआ था, इसमें मोहम्मद गोरी जीत गया और पृथ्वीराज चौहान की हार हो गई। और और, और औरंगजेब का पुत्र आजम का जन्म भी तराइन या तरावंडी में हुआ था, इसलिए इसे पहले आजमाबाद कहा जाता था, लेकिन बाद में इसे तरावंडी कहा गया। दोस्तों, अगर आपको वीडियो ऐसी लगे कि इससे हमें कुछ हेल्पफुल या कुछ अपने लिए अपने लिए सहायता प्रदान कर रही है, अपने लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे अपने दोस्तों के लिए, दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि उनके लिए भी यह लाभदायक हो सके। और साथ ही वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि ऐसा करने से मेरा हौसला बढ़ता है और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमएसपी मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर सबसे अधिक फसल खरीदने वाला हरियाणा देश का कौन सा राज्य बन गया है? तो इसका राइट आंसर है ए, पहला। मिनिमम सपोर्ट प्राइस पर सबसे अधिक फसल खरीदने वाला हरियाणा देश का पहला राज्य बन गया है। और यह मिनिमम सपोर्ट प्राइस लागू कब हुई थी? तो यह 19 अक्टूबर 1965 में भारत में पारित हो चुका था यह कानून, और उन्नीस सौ सड़सठ, छियासठ और सड़सठ में यह शुरुआत में गेहूं पर लागू हुआ था, गेहूं पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सरकार द्वारा पंचायत राज में महिलाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण दिया गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, पचास प्रतिशत। अब महिलाओं को पंचायती राज में पचास परसेंट आरक्षण दिया गया है। इसका मतलब यह है कि अब महिलाएं पाँच साल में एक बार पंचायत चुनाव में चुनाव लड़ेगी, यानी कि अब की बार महिलाएं सरपंच उठती है तो अगली बार पुरुष उठेंगे और अगली बार फिर महिलाएं और फिर पुरुष। तो यह पचास परसेंट आरक्षण दिया गया है महिलाओं को। और B C B C A वर्ग को आठ परसेंट आरक्षण दिया गया पंचायत राज में। इससे महिलाओं की भागीदारी पंचायती राज में बढ़ेगी और महिलाओं के प्रति लोगों की भावना भी बढ़ेगी कि वे कुछ कर सकती हैं अपने देश या अपने गांव के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हरियाणा सरकार के किन जिलों के बीच के एम पी एक्सप्रेस हाईवे के साथ साथ broad gauge double rail line बिछाने की योजना बनाई जा रही है? तो इसका right answer option D, Palwal से सोनीपत के बीच यह broad gauge double railway line बिछाने की योजना बना रही है। इस रेलवे लाइन के बिछाने से एक्सप्रेस रेलवे के साथ साथ उसी रेलवे रेलवे लाइन पर मालगाड़ी भी दौड़ सकेगी, जिससे आसानी से परिवहन व्यवस्था अच्छी हो जाएगी और वहाँ के आसपास लोगों का विकास अच्छा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हरियाणा देश का हरियाणा का कौन सा विश्वविद्यालय अपने छात्रों का एक लाख बीमा करने वाली देश की पहली यूनिवर्सिटी बन गई है? यानी कि हरियाणा की कौन सी यूनिवर्सिटी अपने छात्रों का बीमा करने वाली देश की पहली यूनिवर्सिटी बन गई है? तो उसका राइट आंसर है option A, Maharshi Dayanand university की एम डी यू देश की ऐसी यूनिवर्सिटी बन गई है जो अपने छात्रों का बीमा करेगी एक लाख रुपए का। और एमडी यूनिवर्सिटी की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में हुई थी और उसका वाइस चांसलर है वर्तमान में राजवीर सिंह लोहान, इसका वाइस चांसलर है। और चांसलर तो आपको पता ही है, हमारा हरियाणा का राज्यपाल सत्यदेव नारायण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री ने बरसाती मौसम में 20 एकड़ के किसान को नहर से स्पेशल मौका देने की किस योजना को फिर से शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन राइस सूट योजना। इसका मतलब है अगर आपके 20 एकड़ खेत है और वहाँ पर आपको नहर से कोई मोगा या कोई नाली नहीं है, तो अब इस योजना के तहत आप भी बरसाती मौसम में 20 एकड़ होने के बाद एक मोगा, स्पेशल मोगा अपने लिए ले जा सकते हैं और आप वहाँ अपने खेतों में पानी लगा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना ताकि उन्हें भी हरियाणा के बारे में लेटेस्ट जानकारी मिल सके। दोस्तों हमने पिछली वीडियो में क्वेश्चन पूछा था और बहुत से बच्चों ने राइट आंसर दिया। रोज के तो आप डिटेल में लिखना, जैसे हरियाणा इसका राइट आंसर, ओ सॉरी हिसार इसका सही आंसर है। क्षेत्रीय पुरातात्विक संग्रहालय जहाज कोठी हरियाणा किस जिले में है? तो इसका राइट आंसर है हिसार। तो आप हिसार के बारे में डिटेल से लिखो, इसकी स्थापना कब हुई थी, इसकी स्थापना तरह ने फिरोज शाह तुगलक ने कराई थी। और यहाँ पर गुजरी महल, ऐसे लिखने से आपको क्वेश्चन और भी डिटेल से याद होगा और उसके बारे में कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट भी डिटेल से याद होगी। तो ना आज का क्वेश्चन है, इसे देखते हैं क्या है। 1809 से 1810 के दौरान समस्त हरियाणा किसके अधिकार में था? दोस्तों अगर आपको इसका क्वेश्चन पता हो तो कमेंट में जरूर कमेंट, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना और उसके तो पूरे डिटेल में लिखना कि यह इसके अधीन था, कब से कब तक इसके अधीन रहा, फिर ऐसे हुआ। दोस्तों मैं आपसे कह रहा हूँ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। और दोस्तों मैं आपसे कह रहा हूँ कि इतना पढ़ लो कि किसी को नौकरी, नौकरी देनी नहीं पड़े, दूसरी से नौकरी लेनी नहीं पड़े, बल्कि अगले को तो अपने आप को नौकरी देनी पड़े। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you so much video देखने के लिए।